हेलो दोस्तों, वेलकम बेक टू माई चैनल, मैं हुनक शौराप देख रहे हैं, ड्रग इन फो इंडिया असा कि आप देखी रहे हैं, आज के वीडियो में मेरे पास है कैला प्योर ए लोशन तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, कैला प्योर ए लोशन के यूजज, बैनिफेट्स, प्राइज, इसका बॉटल, इसके बारे में सब कोच तो चलिए, शुरू करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, यह कौन सी कमपनी का, यह लाइफ इस्टार कमपनी का आता है और यह जो मेरे पास बॉटल है, यह 50 ग्राम का इसका बॉटल है, 50 ml का और इसका प्राइज होता है, यहाँ पर नीचे दिया हुआ है, 99 रुपेज यह एक पेपर कार्टन में आता है, और इस पर यहाँ पर एक सील्ड दी हुई होती है आप इसको जब भी लेने जाए, तो देख लें यह सील्ड होना चाहिए, अगर यह सील्ड टूटी हुई है, तो आप इसको बिलकुल ना ले तो चली मैं आपको इसका बॉटल दिखाता हूँ, इसको खोल लेते हैं यह इसका बॉटल आता है, मैं लोशन भी दिखाता हूँ आपको यह लोशन है इसका, यह एकड़म वैसा दिखता है जैसे लेक्तो कैलामाइन लोशन होता है, क्योंकि यह भी एक कैलामाइन लोशन है अब बात करते हैं, इसकी क्या-क्या यूजिस है कैलाप्योर ए लोशन इसके यूजिस बताने से पहले मैं आपको इसके इंग्रिडेंट बताऊंगा आप इसके इंग्रिडेंट यहां पर दिये हुए है इसके पूरिफाइड वाटर, एलोवेरा जयल, लाइत लिक्विड पराफन, कैलामाइन, ग्लीसरेन, सिलिकॉन ओल, डिमेथी कोण, डिमेथी कोन ओल, मैगनेशियम, अलुमीनियम, सिलिकेट, मिथाइल परावेन, पर्फियूम, प्रोपाइल परावेन, सिटरिगेजिश् कालप्योर e-lo吗 IG कें आइरिडेशन इलीकत also काम करता है । यह इसके इरीडेशन में पंहकर आता है। यह एक एक एंटी इंफलामेट्री तरह काम करता एक एंटी गैक्शम2 की तरह भी काम करता इसके पर आस्पम करता है इसके लगानी से इसके पर ओइल नहीं और इसकिन वस्चुराइज हो जाती है, इसकिन की ड्राइनेस दूर करने के लिए बहुत अच्छा लोशन है, इंसेक्ट बाइट में ये लोशन काफी यूजफुल है, आपको किसी कीडे ने काट लिया है, किसी इंसेक्ट में, तो उस पर लगाने से वो बहुत जल्दी ठीक ह जाता है, इचिंग और रैसिद में भी ये बहुत ज्यादा फाइदे मन्द है, इसकिन अलर्जी में भी बहुत ज्यादा फाइदे मन्द है, एक्जीमा में भी ये काफी ज्यादा लाब दायक है, और चिकन पॉक्स में ये बहुत ज्यादा काम आता है, चिकन पॉक्स में ज बहुत ज्यादा लाबदायक है जली हुई इसकिन पर ये लोशन लगाने से उस पर ठंडक मिलती है और वह बहुत जल्दी ठीक हो जाती है ओवरॉल ये एक मल्टी पर्फर्फर्स लोशन है आप इसको एड़ एज बोड़ी लोशन भी यूज़ कर सकते हैं आप इसको अपने घर के फर्स्ट एड़ बोक्स में भी रखना चाहिए आपको ये तो यह था मेरा कैला प्यों और ये लोशन का वीडियो अगर आपको इस लोशन के बारे में कुछ और पूंचना है तो आप मुझसे कमेंट बोक्स में कमेंट करके कूंच सकते हैं मैं आपको जरूर रिप्लाई करोगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरा चैनल ड्रग इंपो इंडिया मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए आगे भी लाता रहूंगा आज की इस वीडियो में इतना ही अब मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में किसी नए प्रोड़क्ट के साथ तब तक के लिए गुद्बार